Layout tab में select ऑप्शन मतलब select में हम किसी सेल को select करना चाहें या किसी कॉलम को या रो को या फिर पूरी पूरी टेबल को select करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले हम select सेल पर क्लिक करेंगे तो जिस सेल पर मेरा कर्सर हाईलाइटेड था या कर्सर एक्टिव था वहाँ पर सिलेक्शन आ गया है, ठीक है। और कहीं पर मैं क्लिक कर दूंगा और select सेल पर क्लिक करूंगा तो वो सेल select हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है select कॉलम, मतलब अभी हमारा कर्सर जिस कॉलम में है उस कॉलम को हम select कॉलम के द्वारा select कर सकते हैं। या फिर अगर हमने एक से ज़्यादा सेल्स को select किया हुआ है तो जितने भी कॉलम इसमें एंगेज्ड दिखाई दे रहे हैं उतने सारे कॉलम्स select हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही जिस सेल में हमारा कर्सर है वो सेल किस रो में है वो रो पूरी की पूरी select हो जाएगी। एक से ज़्यादा सेल्स को अगर हम select कर लेंगे और select रो पर क्लिक करेंगे तो जितनी सेल select की थी और वो किन रोज़ के अंडर आती है वो सारी रोज़ select हो गई है। इसके बाद select table पर क्लिक करेंगे तो पूरी टेबल select हो जाएगी। टेबल को select करने के दो तरीके हमने इससे पहले पिछले वीडियो में सीखा था, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो उसमें जाकर देख सकते हैं। पहला तरीका था इस प्लस हैंडल पर क्लिक करेंगे तो पूरी टेबल select हो जाएगी। दूसरा तरीका था किसी सेल से select करते हुए हम पूरा टेबल select कर सकते हैं, ये दूसरा तरीका हो गया। और तीसरा तरीका है select Table ऑप्शन में select Table पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा का पूरा टेबल select हो जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल को एक्टिव कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिल जाए। धन्यवाद।